नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही चटपटा और आसान nasta. आप रोटी सब्जी बना के थक गए हैं, बोर हो गए हैं गर्मी में, तो इस नाश्ते के बाद रोटी सब्जी भी बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पे देखिए दो कप गेहूं का आटा लिया है मैंने, थोड़ा सा नमक डाल देंगे, एक चम्मच हम तेल डाल रहे हैं इसमें। सारी चीज़ों को अच्छे से इस तरीके से हाथों से मिला देंगे। इसमें मोयन नहीं लगाना है, बस एक चम्मच तेल डालना है ताकि आटा सॉफ्ट हो जाए। आप इसमें रिफाइंड तेल का यूज़ करें या घी का, सरसों का तेल ना डालें। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एक सॉफ्ट डो लगाएंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड डो इसका नहीं लगाना है। तो यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल रही हूँ, एक ही बार ढेर सारा पानी मत डालिएगा, नहीं तो आटा गीला हो जाएगा। इस तरीके से करते हुए मैंने आटा लगा लिया है। आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से आटा जब आप थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के लगाते हैं और आटे को अच्छे से गूंथते हैं तो बहुत अच्छा तैयार होता है। अब मैं थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ ऊपर से, ताकि ये आटा ऊपर से भी अच्छे से सॉफ्ट रहे। और ये देखिए इस तरीके से अच्छे से हथेली के पिछले हिस्से से गूंथ लिया है। दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे। अब कढ़ाई में तेल डाल देते हैं, उसके बाद थोड़ा सा जीरा डालेंगे और इसके बाद डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज डालने के बाद हमें प्याज को थोड़ी देर भून लेना है और अब उसी प्याज में डाल देंगे हम दरदरा कुटा हुआ लहसुन एक चम्मच। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच लहसुन का यूज़ किया है, आप चाहें तो लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने पाँच से छः बारीक कटी हुई हरी मिर्चें डाल दी हैं। थोड़ा सा भुनने के बाद सारी चीज़ों को, और मैंने डाला है एक कटोरी टमाटर, दो बड़े साइज़ का टमाटर जिसे बहुत बारीक बारीक काटा है। अब डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और नमक डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर मैंने थोड़ा सा डाला है क्योंकि मैंने हरी मिर्च का भी यूज़ किया था। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे जब तक कि टमाटर जो है ना मेरा बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए। तो आप देख पा रहे हैं जो टमाटर है अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब मैं दो चम्मच बेसन डाल दे रही हूँ छोटे चम्मच से। और बेसन डालने के बाद दोस्तों आपको दो से तीन मिनट अच्छे से इसे भूनना है ताकि जो बेसन है ना उसका कच्चापन चला जाए। तो ये देखिए बेसन डालने के बाद मैंने दो से तीन मिनट भुना है और अब हम क्या करेंगे, बारीक कटी हुई धनिया डाल देंगे। तो यहाँ पे हम ढेर सारी धनिया का यूज़ कर रहे हैं, टेस्ट भी अच्छा आएगा और देखने में भी लुक वाइज भी बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे, इसे ठंडा होने के लिए एक साइड में रख देंगे। और अब हम अपने जो आटा ढक के रखा था उसे भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए जो डो है हमारा बहुत बढ़िया से सेट हो चुका है। एक बार इसे इस तरीके से फिर से गूंथ लेते हैं और अब हम कट कर लेंगे लोई। तो यहाँ पे देखिए लोइयाँ कट कर लेते हैं। इतने आटे में मैंने पाँच लोइयाँ बना ली हैं, दो कप आटा था और यहाँ पे पाँच लोइयाँ बन के तैयार हैं। जो चपाती बनती है ना दोस्तों, उससे थोड़ा सा बड़ी लोई आपको बना लेना है। ये देखिए पांच लोइयां हैं, सारे को हम हटा देते हैं, एक लोई ले लेते हैं और इसे सूखे आटे में डस्ट करेंगे इस तरीके से। और अब मैं इसे बेल लेती हूँ। तो ये देखिए जैसे बड़ी सी चपाती बेलते हैं, बिल्कुल आपको उसी तरीके से इसे बेल लेना है। तो यहाँ पे देखिए एक चपाती मैंने बड़ी सी बेल के तैयार कर ली है, आप देख पा रहे होंगे। और अभी मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने इसे कितना मोटा या कितना पतला बेला है। तो ये देखिए एकदम चपाती की तरह मैंने पतला बेला है, आपको मोटा बिल्कुल नहीं बेलना है। इसी तरीके से मैं पांचों लोइयों की चपाती बना लूँगी। जब आप चपाती बना के रख लेते हैं ना, तो फिर ये रेसिपी बनाने में बहुत आसानी होती है। तो यहाँ देखिए मैंने चपाती बना के रख ली है और ये पांच चपाती है। एक उठाएंगे, इसे रख देंगे यहाँ पे। और अब हम ये जो स्टफिंग तैयार करके रखे हैं, पूरी तरीके से ठंडी हो चुकी है, उसे हम इस तरीके से डाल लेंगे। बहुत ज़्यादा लेयर सा नहीं बनाना है, थोड़ा ही डालना है। बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे स्टफिंग नहीं डालनी है, नहीं तो नाश्ता ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए डाल दिया है मैंने। अब एक रोटी उठाएंगे और इसके ऊपर रखेंगे और इसे प्रेस कर देंगे अच्छे से। उसके बाद फिर से हम इस स्टफिंग को डालेंगे। इसी तरीके से हम बार बार करेंगे और पांचों रोटियों को एक के ऊपर एक लगा लेंगे। यानी जो पांच चपातियां मैंने बनाई हैं, इसी तरीके से हल्की हल्की सी स्टफिंग डालेंगे। और ये देखिए इस तरीके से हम इस चपाती को भी डाल देते हैं और प्रेस कर देते हैं। ये देखिए इसी तरीके से लास्ट वाली चपाती भी मैंने डाल दी है और इसे भी मैंने प्रेस कर दिया है। अब थोड़ा सा हल्के हाथों से बेलन इस तरीके से घुमा लेंगे ताकि जो हमारी स्टफिंग है ना अच्छे से सेट हो जाए। तो ये देखिए स्टफिंग अच्छे से सेट हो चुकी है और देखिए इस तरीके से फोल्ड करना है दोस्तों। एक साइड से इस तरीके से फोल्ड करेंगे और दूसरा साइड भी इसी तरीके से फोल्ड कर देंगे। ऊपर से हल्का सा बेसन चला लेंगे ताकि ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए एक नाश्ता बनके तैयार हो गया है। आप इसी तरीके से अगर दो नाश्ता बना लेंगे ना तो पूरी फैमिली के लिए हो जाएगा। यहाँ पे मैंने एक ही बनाया है, ये देखिए। अब यहाँ पे पानी रखा था, पानी अच्छे से बॉयल हो रहा था और ये जाली वाली प्लेट पे मैंने रखा है और इसे रख के 10 से 15 मिनट छोड़ दिया था। 15 मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकल रही है। अब नाश्ते को निकाल लिया है और ठंडा होने के बाद मैंने इसे इस तरीके से निकाल के रख दिया है। अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो अब मैं क्या करूँगी, आप चाहें तो इस नाश्ते को इसी तरीके से कट करके भी खा सकते हैं। नाश्ता बहुत अच्छे से पक गया है, पर और टेस्टी बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा डाला है तेल, एक चम्मच के करीब, आधा चम्मच जीरा डाला है साबुत, और अब डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और बाद में डाल देते हैं बारीक कटी हुई हरी धनिया। सारी चीज़ों को इस तरीके से एक बार मिला लेते हैं। गैस की फ्लेम को आपको मीडियम पे ही रखना है। और अब हम डाल देंगे ये नाश्ता। इसे डाल के अलट पलट के दोनों साइडों से बहुत अच्छे से सेकेंगे। ये देखिए बहुत प्यारा सा कलर आ रहा है क्योंकि हमने हल्दी डाली है। और ये देखिए साइडों से इस तरीके से उठा के सेक लेंगे दोनों साइडों से। और ये हमारा नाश्ता सीख के बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। ये देखिए अब मैं इसे कट कर ले रही हूँ। थोड़ा सा हल्का सा ठंडा होने के बाद ही कट करें, पर मैं यहाँ पे गर्मा गर्म ही कट कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से।
ये देखिए, बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुआ है और इसे बनाने के बाद तो रोटी सब्जी बनाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। ये देखिए, किसी चटनी की ज़रूरत नहीं है और ये देखिए, लेयर एक एक खुल के आ रही है और स्टफिंग बहुत अच्छे से भरी हुई है। अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। ये देखिए, मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है, ज़रा सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि नए नए नाश्ते जब भी मैं बनाऊं तो सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और आप उस रेसिपी को देख पाएँ। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।